तो फाइनली गाइस जो स्ले थी वो ऐड हो चुकी है bgmi के अंदर और अब आप भी अपनी जो रेनडियर है उसको हवा में फ्लाई कर सकते हो यार। नेक्स्ट लेवल गेम प्ले होने वाला है। तो कौन सी ऐसी location है जहाँ पे आपको स्ले देखने के लिए मिल जाएगी, पूरा वीडियो के अंदर कवर करेंगे। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा वीडियो के टॉपिक पर आते हैं। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बताऊँगा, खाली मतलब की चीज़ बताऊँगा जिसके लिए आप यहाँ पर आए हो, ठीक है, जिसके लिए आप वीडियो देख रहे हो वही चीज़ खाली कवर अप करूँगा। तो बात करते हैं यहाँ पर रेनडियर तो देखने के लिए मिल जाती थी, लेकिन जो स्ले है वो बताया गया था बारह दिसंबर को ऐड होगी और फाइनली वो हो चुकी है। और ये स्ले आपको जो है दो जगहों पे देखने के लिए मिलेगी। पूरी मैप में खाली दो ही ऐसी जगह जहाँ पे आपको स्ले देखने के लिए मिल जाएगी। सबसे पहली जगह मैं आपको बता देता हूँ, जो सबसे ईजी तरीका है स्ले पाने का वो ये है कि आपको जो मैप में स्नोई हैमलेट दिखते हैं, आपको तीन स्नोई हैमलेट दिख जाते हैं, जो कि अब क्रिसमस ट्री का लोगो उनके ऊपर अब बन चुका है, ठीक है। तो ये जो स्नोई हैमलेट है, इन तीनों में से किसी एक स्नोई हैमलेट के अंदर आपको कार्ट देखने के लिए मिल जाएगी, जो स्ले है वो देखने के लिए मिल जाएगी। ध्यान रखना, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, तीनों स्नोई हैमलेट में से किसी एक स्नोई हैमलेट में आपको कार्ट देखने के लिए मिल जाएगी, या कह लो स्ले देखने के लिए आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो अलग-अलग तीनों हैमलेट जो होते हैं अलग-अलग उसमें होता है। जैसे कि मान लीजिए आप किसी पे उतरे हो तो वहाँ पे आपको रेनडियर देखने के लिए मिल गई। मैं यहाँ पे पहले वाले पे लैंड किया था जो मेरे सबसे पास था, तो वहाँ पे मेरे को रेनडियर देखने के लिए मिली। फिर उसके बाद मैं आगे इस वाली location पर आया तो यहाँ पे मेरे को जो कार्ट है, जो स्ले है वो देखने के लिए मिल गई। और इसको अटैच करके जो गेम प्ले वो नेक्स्ट ही लेवल होने वाला है यार, काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा आपका चिकन डिनर करना और मज़ा भी बहुत ज़्यादा आने वाला है फ्लाई करवाने में, ठीक है। तो पहली location तो ये मैंने आपको बता दी है कि जो स्नोई हैमलेट होते हैं वहाँ पर आपको ये स्ले या फिर कार्ट कह लो ये देखने के लिए आपको मिल जाएगी। तीनों में से किसी एक पर होगी, ये गारंटीड है कि गेम में ऐड हो चुकी है और तीनों में से किसी एक ही स्नोई हैमलेट में आपको ये कार्ड देखने के लिए मिलेगी। तो तीनों स्नोई हैमलेट आपको चेक करने पड़ेंगे कार्ड के लिए, ठीक है। अब बात करता हूँ दूसरी location के बारे में। तो दूसरी location भाई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है अगर आपको रेनडियर उड़ानी है तो। दूसरी location आपको स्नोई विलेज के अंदर देखने के लिए मिलेगी। इस स्नोई विलेज में जो ये बेल होती है, इस बेल को अगर आप रिंग करोगे तो पहले यहाँ पे ड्रॉप गिरता था, सांता क्लॉज आता था, ड्रॉप गिराता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब इसमें अगर आप बेल प्रेस करोगे, बेल रिंग करोगे तो यहाँ पे आप खुद यहाँ पे रेनडियर जो हमारा जो पूरी कार्ट होती है उसमें आप ड्राइव हो जाओगे और इसको आप इजीली जो है फ्लाई करवा सकते हो और यहाँ पे अपने टीममेट्स को भी कैरी कर सकते हो और अपना गेम प्ले एंजॉय कर सकते हो, फ्लाई कर सकते हो इसको, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है क्योंकि भाई स्नोई विलेज में आधा सर्वर उतर जाता है, ठीक है। और वहाँ पे सर्वाइव करना और फिर घंटी बजाना और घंटी बजा के अपनी जो कार्ट है उसको बुलाना भाई बहुत ही मुश्किल काम है। तो मैं आपको प्रेफर करूँगा कि जो मैंने पहली वाली location बताई वो सबसे ज़्यादा ईजी होती है।
जो भी आपका स्नोई हैमलेट आपके एयरप्लेन की location से दूर हो, आप उस पर तुरंत जाके जो कार्ट होती है उसको तुरंत आप ड्राइव करके अपने एरिया में ले आइए या फिर कहीं सेफ आप ले आइए। उसके बाद डियर को फाइंड करके आप उसको अटैच करके आराम से फ्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये उन बंदों के लिए था जो मेरे से काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे। मैंने आपको बताया था अपडेट इनकम्प्लीट है, आज अपडेट कंप्लीट हो गया है और location भी मैंने आपको बता दी है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब, सॉरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों से मेरा जय श्री राम और धन्यवाद।